दोस्तो आज हम सीखने वाले हैं Facebook पर follow का बटन कैसे लगाते हैं Facebook पर follow का option कैसे लाते हैं अगर आप चाहते हैं आपकी Facebook profile पर add friend का बटन हड जाए और follow का बटन आ जाए तो इसके लिए आपको अपने Facebook app को open करना है उपर में 3 line पर click करना है इसके बाद नीचे में आपको यहाँ पर settings and privacy पर click करना है इसके बाद यहाँ पर आपको settings पर click करना है settings पर click करने के बाद आपके सामने Facebook की settings आ जाएगी यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है यहाँ पर आपको एक setting मिलेगी How people find and contact you आपको इस setting को open करना है इसके बाद उपर में आपको एक setting मिलेगी who can send you friend request यहाँ पर आपको click करना है everyone पर अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे यह everyone पर set है तो आपको इसे यहाँ से हटा कर friends of friends पर set कर देना है यहाँ पर setting update हो गई आप यहाँ से back आना है इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है यहाँ आपको एक setting मिलेगी followers and public content आपको इस setting को open कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे यह setting friend पर set है तो आपको इसे public पर set कर देना है अगर आपके facebook में पब्लिक का बटन काम नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना है अपनी facebook profile से lock हटा देना है अगर आपने facebook profile पर lock लगाया है तो यहाँ पर यह public पर set नहीं होगा पहले आपको profile से lock हटाना है इसके बाद यहाँ पर आपको public पर set कर देना है इसके बाद आपकी Facebook प्रोफाइल पर follow का बटन आ जाएगा इसके बाद आप अपनी Facebook प्रोफाइल पर lock लगा सकते हैं अब यहां से हम back आते हैं अब देखेंगे कैसे कि Facebook प्रोफाइल पर follow का बटन आया है या नहीं तो इसके लिए आपको अपनी Facebook प्रोफाइल पर आना है, यहाँ पर आपको 3.ड पर किलिक करना है, यहाँ पर आपको View Us पर किलिक करना है, तो यहाँ पर दोस्तो आपकी प्रोफाइल दिखाई देगी, आपकी profile दूसरों के facebook में किस तरह से दिखाई देती है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा तो आप देखेंगे यहाँ पर follow button आ गया है इस तरह से दोस्तों आप facebook पर follow button लगा सकते हैं वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना